Hello friends, मैं उदय, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel English by Uday sir पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने जा रही है, बहुत से बच्चों को इसका इंतजार था कि सर कब लिटरेरी टर्म्स और फिगर ऑफ स्पीच के जो लेक्चर्स हैं वो कब आप लेके आएंगे। तो फिगर ऑफ स्पीच जो इंपॉर्टेंट फिगर ऑफ स्पीचेस हैं और जो लिटरेरी टर्म्स हैं सारे मैं कराने वाला हूं। मैं अलग-अलग पार्ट में सारे कराऊंगा ताकि हर एक पार्ट में एक टर्म या एक फिगर ऑफ स्पीच आप अच्छे से समझ पाए, राइट। बजाय इसके कि एक ही वीडियो में मैं दस पंद्रह करा दूं या पाँच दस करा दूं, कोई मतलब नहीं है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पाँच से दस मिनट के वीडियोस में सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो इसीलिए मैंने अलग-अलग पार्ट इसको बनाया है ताकि मैं हर एक पार्ट में अपनी बात पूरी तरह से एक्सप्रेस कर पाऊँ आपके लिए, राइट। तो आज जो फर्स्ट मैं लेक्चर लेके आया हूँ फिगर ऑफ स्पीच का, TRANSFERRED EPITHET हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, TRANSFERRED EPITHET। तो TRANSFERRED EPITHET क्या होता है पहले मैं एक समराइज फॉर्म में आपको बताई दे रहा हूँ, फिर मैं डिटेल्ड वे में इसको बताता हूँ। कम समय में बहुत ही ईजी वर्ड्स में हमारी क्लास इसीलिए जानी जाती है कि टफ से टफ चीज को हम ईजी वर्ड्स में एक्सप्लेन करते हैं और बच्चों को ईजिली समझ में आ जाता है। तो TRANSFERRED, जैसा कि आपको पता है कि ट्रांसफर होने वाला है कुछ। EPITHET क्या होता है याद रखिएगा, एडजेक्टिव होता है। EPITHET कुछ और नहीं होता है, एडजेक्टिव होता है। तो भैया एडजेक्टिव कहाँ ट्रांसफर हो रहा है? TRANSFERRED EPITHET में अगर EPITHET adjective है तो ट्रांसफर कहाँ हो रहा है? अब एडजेक्टिव चाहे जहां जाए आएगा नाउन के लिए ही। तो इस फिगर ऑफ स्पीच में आपको ये समझना है जो EPITHET है यानी जो एडजेक्टिव है ओरिजिनल नाउन के लिए ना आकर किसी और नाउन के लिए आ जाता है। बात उसी की करता है बट उसके साथ एसोसिएट ना होकर किसी और नाउन के लिए आ जाता है। इसी को हम TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। बहुत ही इजीली वे में मैं आपको बता सकता हूँ, राइट। जैसे मैंने कहा it was a wonderful day, तो it was a wonderful day. अब दिन थोड़े ना वंडरफुल हो सकता है, वंडरफुल तो मेरे लिए रहा होगा, राइट। कोई पर्सन होगा, समबडी होगा जिसने एंजॉय किया होगा उस डे को। किसी के लिए हो सकता है वो दिन बुरा रहा हो, बैड डे रहा हो, तो दिन ना बुरा होता है ना अच्छा होता है। जो उसे एंजॉय करता है उसके लिए बुरा अच्छा होता है, राइट, पर्सन के लिए। तो मान लीजिए कोई एडजेक्टिव है किसी पर्सन के लिए ना आकर किसी और नाउन के लिए आ रहा है, बात उसी पर्सन की कर रहा है, इसी को TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। तो TRANSFERRED EPITHET start करने से पहले ये बात आप ध्यान रखिएगा, EPITHET का मतलब एडजेक्टिव होता है, ओरिजिनल नाउन के साथ ना आकर जिसके साथ वो एसोसिएट होता है उसके साथ ना आकर वो किसी और नाउन को जब एक्सप्रेस करता है उसी को हम TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। इसको बेटा हाइपरलेज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइपरलेज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट है। तो ये पार्ट वन आप देख रहे हैं TRANSFERRED EPITHET। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें पीडीएफ मैं इसकी लास्ट में दूंगा, जब कुछ literary terms of figure of speeches करा लूंगा तब मैं इसकी पीडीएफ आप लोगों को दे दूंगा। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, TRANSFERRED EPITHET refers to the use of an adjective. तो मैं फिर आपको बता रहा हूं, बहुत ही इजी वे में समझा रहा हूं कि EPITHET का मतलब गाइस आप लोग समझ लें, EPITHET का मतलब होता है एडजेक्टिव और वो ट्रांसफर हो जाता है। ट्रांसफर हो जाएगा, एडजेक्टिव है कहीं भी ट्रांसफर होगा, आएगा नाउन के लिए ही, मतलब किसी और नाउन के लिए आने लगता है, ओरिजिनल नाउन के साथ ना कर किसी और नाउन के साथ के लिए आने लगता है, उसी को हम TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। तो TRANSFERRED EPITHET refer to to the use of an adjective और a phrase that describe a noun to modify another noun in the sentence. कहने का मतलब है ये ए है, ये बी है, ये सी है। अब मान लीजिए ये बी एडजेक्टिव है, आना इसको इस नाउन के लिए, लेकिन इसके लिए नहीं आके इस नाउन के लिए आ रहा है और बात इसी की कर रहा है, राइट। तो ये क्या होता है, ये क्या है, TRANSFERRED EPITHET। ये ट्रांसफर हुआ है, ये पहला वाला वर्ड EPITHET कहलाता है और दूसरे नाउन के लिए आ रहा है इसलिए TRANSFERRED EPITHET कहलाता है, right. It is identified by the adjective और phrase that describe the noun in the sentence. ये जो TRANSFERRED EPITHET होता है किसके द्वारा डिस्क्राइब किया जाता है, एडजेक्टिव के द्वारा डिस्क्राइब किया जाता है। It is identified, uh, by the adjective. बस आपको कंफ्यूज करने के लिए बड़ा टफ सा नाम बना दिया गया है, TRANSFERRED EPITHET या हाइपरलेज। आपको कंफ्यूज करने के लिए बनाया, कंफ्यूज नहीं होना है, बस एक एडजेक्टिव है, पहले वाले नाउन के लिए ना कर दूसरे वाले नाउन के लिए आ रहा है, इसी को TRANSFERRED EPITHET कहते हैं, राइट। तो ये एडजेक्टिव के द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है या कोई एडजेक्टिव वाला फ्रेज हो जो डिस्क्राइब करता है किसी नाउन को एक सेंटेंस में। Transfer epithet also known as hypallage, इसको हाइपलेज भी कहा जाता है। तो ये चीजें आपको समझनी है। अब आइए लेट्स सी सम एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, इससे और बेहतर तरीके से आपको चीजें समझ में आ जाएँगी। ठीक है, देखिए क्या लिखा हुआ है। पहला जो एग्जाम्पल है, the teacher pointed an angry finger. अब बताइए क्या फिंगर एंग्री हो सकती है? ये तो आपको पता है ये क्या है, एंग्री क्या है, यहाँ पर एडजेक्टिव है और इसी को बेटा EPITHET कहा गया है। क्या कहा गया है? इसी को EPITHET कहा गया है, याद रखना। तो the teacher pointed an angry finger at the class. तो फिंगर एंग्री नहीं है, एक्चुअली में एंग्री कौन है? टीचर। टीचर की फिंगर की बात हो रही है, गुस्से में दिखाया, राइट। प्यार से भी हम लोग हाथ दिखाते हैं, गुस्से में भी हाथ दिखाते हैं, तो हाथ को गुस्सा नहीं आता है, पर्सन को गुस्सा आता है। लेकिन यहाँ पे जो एंग्री है वो फिंगर को पॉइंट आउट कर रहा है। तो देखिए ट्रांसफर हो गया, ये एंग्री फिंगर के ऊपर ट्रांसफर हो गया, ना कि टीचर के साथ आया। एंग्री टीचर होना चाहिए था, लेकिन एंग्री फिंगर की बात कर रहा है, तो इसी को बोलते हैं TRANSFERRED EPITHET। जबकि फिंगर एंग्री नहीं है, एंग्री तो टीचर होता है, तो इसी को हम क्या कहते हैं, TRANSFERRED EPITHET। The ploughman homeward plods his, मतलब जो किसान है, जो चरवाहा है, वो बहुत मेहनत करके, दिन भर की मेहनत करने के बाद वो जा रहा है वियरी वे। अब रास्ते थोड़े ना थके हुए होते हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, elegy written in a country churchyard की लाइन है, तो उसकी बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, उसमें वियरी वे जो है ये TRANSFERRED EPITHET है। अब रास्ते थोड़े ना थके होते हैं, थका कौन होता है? जो उन पर चल रहा होता है, राइट। मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो जाए तो ऑफिस से घर तक का रास्ता आपको बड़ा खुशनुमा नजर आएगा, तो रास्ता खुश थोड़े ना होगा, आप खुश हो। और मान लीजिए आप फेल हो गए एग्जाम में, तो वही रास्ता आपको अजीब सा लगेगा, वही गलियाँ आपको बड़ी बेकार सी लगेंगी, तो आप फील कर रहे हो, रास्ता नहीं फील कर रहा है। बट यहाँ पे देखिए वियरी ने वे को डिस्क्राइब किया है, जबकि ये जो एडजेक्टिव है, ये जो EPITHET है, आना चाहिए था प्लोमैन के लिए, तो ये हो गया TRANSFERRED EPITHET। और बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखिएगा, elegy written in a country churchyard की लाइन है। इसके अलावा they seem to have an unhappy marriage. अब अनहैप्पी मैरिज देखिए, क्या शादी कभी अनहैप्पी हो सकती है? किसी की शादी तो बहुत अच्छी होती है, वो तो जिंदगी भर खुश रहता है, तो कोई बड़ा अनहैप्पी रहता है, तो अनहैप्पी, शादी अनहैप्पी नहीं है, दे अनहैप्पी है, यानी जिनकी शादी की बात हो रही है, पर्सन मेल फीमेल अनहैप्पी है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। मैरिज यहाँ पर अनहैप्पी नहीं है, लेकिन अनहैप्पी ने मैरिज को डिस्क्राइब किया है, ना कि दे को डिस्क्राइब किया है। बट, बट अनहैप्पी कौन है? दे, पर्सन जिनकी शादी की बात हो रही है, right. We had such a wonderful time at the movies yesterday. अब भैया कल आपने मूवी देखी, बहुत वंडरफुल टाइम था आप लोगों के लिए, तो टाइम थोड़े ना वंडरफुल हो सकता है। हो सकता है कोई मूवी बहुत बेकार टाइप के आपके पैसे बर्बाद हो जाए, तो वो टाइम तो आपका बड़ा बैड टाइम हो जाएगा। तो एक्चुअली में वंडरफुल कौन थे? वी थे, हम लोगों ने आनंद मनाया, बट we के लिए वंडरफुल ना कि टाइम के लिए आ रहा है, इसी को TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। वंडरफुल यहाँ EPITHET और टाइम एक अगला नाउन है, यानी जो एडजेक्टिव और कोई एडजेक्टिव मान लीजिए, कोई एडजेक्टिव जिसे EPITHET कहा गया है वो ओरिजिनल नाउन के साथ ना आके दूसरे नाउन के साथ आए, उसी को हम TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। बहुत ईजी वे में, बड़े फ्रेंडली वे में मैं आपको समझा रहा हूं। हर अमेज्ड आईज, अब आंखें कैसे अमेज्ड हो सकती हैं? आंखें तो अमेज नहीं हो सकती हैं। अमेज कौन होगा? हर या शी, जिसके बारे में बात हो रही है, लेकिन यहां पर अमेज्ड आईज के लिए आया है, तो TRANSFERRED EPITHET है। Is that clear? I saw a person who was the blind stick. अब बताइए क्या स्टिक ब्लाइंड हो सकती है? स्टिक तो ब्लाइंड नहीं हो सकती है, बल्कि वो पर्सन ब्लाइंड होगा जिसने वो स्टिक पकड़ रखी है। बट ब्लाइंड यहाँ पे स्टिक को एक्सप्रेस कर रहा है, इस नाउन को एक्सप्रेस कर रहा है, तो ये ओरिजिनल नाउन तो नहीं है। बात किसकी हो रही है? पर्सन की हो रही है जो ब्लाइंड है। तो ब्लाइंड स्टिक से हमें ये पता चल जाता है, हम लोग जो छड़ी होती है जो ब्लाइंड लोग लेके चलते हैं उसको देख के जान जाते हैं किसी पर्सन की है। तो ओरिजिनल नाउन को ना एक्सप्रेस करके जब दूसरे नाउन के लिए ये एडजेक्टिव आ रहा है, इसी को TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। याद रखिएगा ये ब्लाइंड यहाँ पर EPITHET है, इसी को एडजेक्टिव कहा गया है। Vinay had a sleepless night. अब बताइए क्या रातें जो है वो स्लीपलेस हो सकती है? नहीं, विनय रात में नहीं सोया है, राइट। विनय की जो रात थी वो बर्बाद हो गई, वो नहीं सोया है। नाइट स्लीपलेस नहीं होती, बल्कि वो पर्सन स्लीपलेस होता है जिसके बारे में बात हो रही है। कुछ की रातें तो बड़ी अच्छी होती हैं, आराम से सोते हैं, right. It was a happy day, it was a happy day. तो डे देखिए, डे कभी हैप्पी हो सकता है? नहीं। किसी के लिए दिन बहुत बुरा होता है, किसी घर में मातम हो रहा है तो किसी के यहाँ खुशियां मनाई जा रही हैं, तो किसी के लिए बैड डे है, किसी के लिए हैप्पी डे है। तो ये जो डे वाला नाउन है ना, ये ओरिजिनल नाउन नहीं है, एक्चुअली में हैप्पी उस पर्सन के लिए आया है जिसका दिन अच्छा है, तो हैप्पी डे ये क्या है? TRANSFERRED EPITHET है। तो I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे, बहुत ही ईजी वे में समझ गए होंगे। देखिए ये मैंने एक ट्रिक बनाई है आप लोगों के लिए। एक ही एडजेक्टिव है, एक ही एडजेक्टिव है, वो उसको आना चाहिए किसी पर्सन, प्लेस या थिंग के लिए, लेकिन वो उसके लिए ना आकर जिसके बारे में वो बात कर रहा है वो किसी और नाउन के साथ एसोसिएट हो जाता है। वो कोई सिचुएशन हो सकती है, कोई नॉन लिविंग थिंग हो सकती है। एक चीज मैं और बता दूं, TRANSFERRED EPITHET की एक ट्रिक और याद रखिएगा, जिसके साथ वो एडजेक्टिव आ रहा है, EPITHET जिसके साथ जुड़ा हुआ है, जिस नाउन के साथ जुड़ा होता है, वो अधिकतर एक सिचुएशन होती है, नॉन लिविंग थिंग होता है। एक्चुअली में वो उसकी बात नहीं कर रहा है, एक्चुअली में वो अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा है जो मेन नाउन है, बट उसके साथ वो जुड़ता नहीं है, इसीलिए इसको TRANSFERRED EPITHET ना कह के TRANSFERRED ADJECTIVE कहो आप लोग, राइट। यानी, यानी याद रखिएगा, एक एडजेक्टिव है, स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था, दो नाउन है, तो वो इधर वाले नाउन के साथ आ रहा है, ओरिजिनल नाउन के साथ नहीं आ रहा है, इसके साथ मीनिंग बना रहा है, यानी किसी तीसरे नाउन के बारे में बात कर रहा है दूसरे नाउन के साथ खड़ा होकर, ट्रांसफर हो गया, कह रहा है मुझे पहला वाला नाउन नहीं पसंद है, इसी को हम TRANSFERRED EPITHET कहते हैं। तो आई होप आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा, राइट। और इसका पीडीएफ वगैरह भी मैं आपको दे दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो क्लास कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा, और ऐसे ही सारे फिगर ऑफ स्पीच लिटरेरी टर्म्स मैं अलग-अलग आपको वीडियो के माध्यम से देता रहूंगा। निश्चित तौर पे आपके एग्जाम में चाहे टीजीटी हो, पीजीटी हो, केवीएस हो, एलटी ग्रेड हो, जीआईसी हो, कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हो, यहां से डेफिनेटली क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो पूरी तरह से अलर्ट रहिए, पूरी ईमानदारी से पढ़ाई करिए, इसका रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा। Thank you very much.